अगला क्वेश्चन है, अकबर के शासन काल में भू राजस्व सुधारों के लिए कौन उत्तरदायी था? ऑप्शन है टोडरमल, बिहारीमल, जयसिंह, बीरबल। अकबर के शासनकाल में भू राजस्व सुधारों के लिए कौन उत्तरदायी था? तो इसका उत्तरदायी था टोडरमल, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अकबर द्वारा बनवाए गए उपासना भवन का क्या नाम था? ऑप्शन ए इबादत खाना, बुलंद दरवाजा, दीवाने खास या इनमें से कोई नहीं। अकबर द्वारा बनाए गए, बनवाए गए उपासना भवन का क्या नाम था? इनका नाम था इबादत खाना, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसने मुगल साम्राज्य की राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की? ऑप्शन है बहादुर शाह, अकबर, शाहजहां, जहांगीर। किसने मुगल साम्राज्य की राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की? तो वह शाहजहां ने, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अकबर की युवावस्था में उसका संरक्षक कौन था? ऑप्शन है फैजी, अबुल फजल, बैरम खां, हेमू। तो अकबर की युवावस्था में उसका संरक्षक था दोस्तों, वो था बैरम खां। तो ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस स्थान पर नादिर शाह ने चढ़ाई नहीं की थी? ऑप्शन है करनाल, कन्नौज, दिल्ली, लाहौर। तो दोस्तों इसका उत्तर होगा कन्नौज, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसने ऐसे बाग बगीचे जिसमें बहता पानी हो के निर्माण की परंपरा की शुरुआत की थी? ऑप्शन है बाबर, शाहजहां, जहांगीर, अकबर। क्वेश्चन है दोस्तों, किसने ऐसे बाग बगीचे जिसमें बहता पानी हो के निर्माण की परंपरा की शुरुआत की थी? तो इसका उत्तर होगा दोस्तों बाबर। यहाँ कह रहा है शुरुआत किसने की थी दोस्तों? तो बाबर ने, तो ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजा बीरबल की उपाधि किसे दी गई थी? राजा बीरबल की उपाधि किसे दी गई थी? ऑप्शन है बनमाली दास, राजा भाग, राजा भगवान दास, महेश दास या इनमें से कोई नहीं। राजा बीरबल की उपाधि किस, किसे दी गई थी? तो राजा बीरबल की उपाधि दोस्तों महेश दास को दी गई थी, ऑप्शन सी हो जाएगा। आई क्वेश्चन है, किस मुगल शासक का दो बार राज्याभिषेक हुआ? ऑप्शन शाहजहां, औरंगजेब, अकबर, जहांगीर।
किस मुगल शासक का दो बार राज्य राज्याभिषेक हुआ? वो था दोस्तों औरंगजेब, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? ऑप्शन है लाहौर, ऑप्शन बी है दिल्ली, ऑप्शन सी है आगरा, ऑप्शन डी है सासाराम। शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? इसका मकबरा बिहार के सासाराम में, ऑप्शन डी हो जाएगा। आइए क्वेश्चन है, अकबर का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? ऑप्शन है कालानौर, सिकरी, आगरा, यानी में से कोई नहीं। अकबर का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? तो इसका राज्याभिषेक हुआ था कालानौर में, ऑप्शन ए हो जाएगा। आइए क्वेश्चन है, गुरु अर्जुन देव समकालीन थे किसके? ऑप्शन है बाबर के, जहां शाहजहां के, अकबर के या जहांगीर के। गुरु अर्जुन देव किसके समकालीन थे? तो ये थे दोस्तों जहांगीर के, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस राजपूत वंश ने अकबर के सामने समर्पण नहीं किया? क्वेश्चन है, किस राजपूत वंश ने अकबर के सामने समर्पण नहीं किया? ऑप्शन है परमार वंश, चौहान वंश, चंदेल वंश, सिसोदिया वंश। तो इसका उत्तर होगा सिसोदिया वंश, ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, किस मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता था? ऑप्शन है औरंगजेब, जहांगीर, अकबर, शाहजहां। किस मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता था? तो आलमगीर के नाम से औरंगजेब को जाना जाता, ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, सम्राट अकबर द्वारा किसको जरी कलम की उपाधि से अलंकृत किया गया था? ऑप्शन है मोहम्मद खां, मीर सैयद अली, अबू अब्दुस अहमद और ऑप्शन डी है मोहम्मद हुसैन। क्वेश्चन है दोस्तों, सम्राट अकबर द्वारा किसको जरी कलम की उपाधि से अलंकृत किया गया था? तो वो था दोस्तों मोहम्मद हुसैन को, ऑप्शन डी हो जाएगा। आइए क्वेश्चन, हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया? हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया? ऑप्शन है पाँच सौ पचास ईस्वी में, पाँच सौ छिहत्तर ईस्वी में, सोलह सौ पचास ईस्वी में या फिर सत्रह सौ एक ईस्वी में। हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया? तो हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया दोस्तों पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, फैजी निम्नलिखित में से किसके दरबार में रहा? ऑप्शन है दारा शिकोह, बहादुर शाह, अकबर, हुमायूं। फैजी जो था वो किसके दरबार में रहा? तो इसका उत्तर होगा अकबर, ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, किसके समय में मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की? ऑप्शन है अकबर, शाहजहां, औरंगजेब, शेरशाह।
तो इसका उत्तर होगा शेरशाह, ऑप्शन डी हो जाएगा। आइए क्वेश्चन है, किसने चौसा की लड़ाई में हुमायूं को पराजित किया था? ऑप्शन है शिवाजी, महाराणा प्रताप, शेरशाह या इनमें से कोई नहीं। चौसा की लड़ाई में हुमायूं को, को पराजित किया था किसने? तो वो था दोस्तों शेरशाह ने, ऑप्शन सी हो जाएगा। आइए क्वेश्चन, हुमायूं का मकबरा कहाँ है? हुमायूं का मकबरा कहाँ है? इसका मकबरा दिल्ली में है, ऑप्शन ए हो जाएगा। आइए क्वेश्चन, किस मुगल बादशाह ने कुछ मुगल, किस मुगल शासक ने दो बार शासन किया? ऑप्शन है हुमायूं, जहांगीर, शाहजहां या फिर इनमें से कोई नहीं। तो वो है दोस्तों हुमायूं, जो कि दो बार शासन किया था। अगला क्वेश्चन है, भारत में बीबी का मकबरा स्थित है? ऑप्शन है सिकरी में, मिर्जापुर में, हैदराबाद में या औरंगाबाद में। तो बीबी का मकबरा औरंगाबाद में है, ऑप्शन डी हो जाएगा। आइए क्वेश्चन है, किस युद्ध को जीतने के बाद शेरशाह ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की? ऑप्शन है कालिंजर का युद्ध, चौसा का युद्ध, बिलग्राम का युद्ध या इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर होगा बिलग्राम का युद्ध, ऑप्शन सी हो जाएगा। आइए क्वेश्चन, निम्नलिखित भारतीय शासकों में से अकबर के समकालीन कौन थे? अकबर के समकालीन कौन थे? ऑप्शन है अहिल्याबाई, मार्तंड वर्मा, रानी दुर्गावती यानी में से कोई नहीं। तो इसका उत्तर होगा रानी दुर्गावती, जो कि अकबर के समकालीन थी, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, शाहजहां ने निम्नलिखित में से किस शहर में मोती मस्जिद बनवाई थी? ऑप्शन है आगरा, अमरकोट, जयपुर, दिल्ली। तो मोती मस्जिद जो बनवाई थी दोस्तों वो आगरा में, ऑप्शन ए हो जाएगा। आई क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह ने जजिया नामक कर पुनः लगाया? ऑप्शन है औरंगजेब, शेरशाह, अकबर, शाहजहां। तो जजिया नामक कर पुनः लगाया था दोस्तों औरंगजेब ने, ऑप्शन ए हो जाएगा। आई क्वेश्चन है, शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को सत्तांतरित किया? ऑप्शन है पुणे, पुरंदर, तोरण, चित्तौड़। तो इसका उत्तर होगा पुरंदर की संधि के तहत, ऑप्शन बी हो जाएगा। आई क्वेश्चन है, दक्षिण में निम्नलिखित में से किसके शासन में मुगल साम्राज्य तमिल राज्य क्षेत्र तक फैला? ऑप्शन है औरंगजेब, शाहजहां, अकबर, शेरशाह। इसका उत्तर होगा औरंगजेब, ऑप्शन ए हो जाएगा। आई क्वेश्चन है, दस्तान ए अमीर, दस्तान ए अमीर हमजा का चित्रांकन किसके द्वारा किया गया? ऑप्शन है मंसूर मीर, अबुल हसन, सैयद अली, अब्दुस समद। तो इसका उत्तर होगा अब्दुस समद होगा, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी? ऑप्शन है कंधार, कुंदूज, गजनी, काबुल।
तो इसका उत्तर होगा कंधार, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया था। ऑप्शन है इब्राहिम लोदी ने, शाहजहां शाहजादा अजीम ने, शेरशाह ने, यानी में से कोई नहीं। तो इसका उत्तर होगा शेरशाह ने, ऑप्शन सी हो जाएगा। आइए क्वेश्चन, दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? ऑप्शन है अकबर, शाहजहां, जहांगीर। तो इसका उत्तर होगा शाहजहां के द्वारा किया गया था लाल किले का निर्माण, ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, मुगल सम्राट अकबर के समय का प्रसिद्ध चित्रकार था। ऑप्शन है अबुल फजल, उस्ताद मंसूर, बिशन दास या दसवंत। तो इसका उत्तर होगा दसवंत, ऑप्शन डी हो जाएगा, जो कि एक प्रमुख चित्रकार था। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसने मुगल काल में ऐतिहासिक विवरण लिखा? ऑप्शन है गुलबदन बेगम, जहां आरा बेगम, नूरजहां बेगम, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। किसने मुगल काल में ऐतिहासिक विवरण लिखा? तो है गुलबदन बेगम, जो कि हुमायूं की बहन थी, तो ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, जहांगीर के दरबार में पक्षियों का सबसे बड़ा चित्रकार था। ऑप्शन है मंसूर, यही उत्तर होगा मंसूर, ऑप्शन ए। आगे क्वेश्चन है, किस बादशाह के अंतर्गत मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे? ऑप्शन है औरंगजेब, शेरशाह, अकबर, शाहजहां। तो इसका उत्तर होगा औरंगजेब, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गुलबदन बेगम पुत्री थी किसकी? ऑप्शन है हुमायूं की, बाबर की, औरंगजेब की, शाहजहां की। तो गुलबदन बेगम पुत्री थी दोस्तों बाबर की, यानी कि हुमायूं की बहन, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली के प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किसने किया? ऑप्शन है इब्राहिम लोदी, शाहजहां, नूरजहां, जहांगीर। जामा मस्जिद का निर्माण किसने किया? तो शाहजहां के द्वारा किया गया, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, साइमन कमीशन का भारत आगमन किस वर्ष हुआ? ऑप्शन 1912, 1917, 1928, 1931। तो इसका उत्तर होगा 1928, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का अस्तित्व किस वर्ष में आया? ऑप्शन 1912, 1915, 1918, 1921। तो इसका उत्तर होगा 1921, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, अकबर के काल में महाभारत की फारसी अनुवाद किस किसके फारसी अनुवाद जिसके निर्देशन में हुआ वह था, वह कौन था दोस्तों? ऑप्शन है उतबी, फैजी, नाजरी या अबुल फजल।
अकबर के काल में महाभारत की फारसी अनुवाद हुई थी, तो जिसका निर्देशन फारसी अनुवाद में निर्देशन हुआ तो वह कौन था? वह था दोस्तों फैजी था। ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मुगल प्रशासन में जिले को आ, किस नाम से जाना जाता है? मुगल प्रशासन में जिले को किस नाम से जाना जाता था? ऑप्शन है आहार, सरकार, सूबा, दस्तूर। तो जिले को सरकार के नाम से जाना जाता था, ऑप्शन बी हो जाएगा। आइए क्वेश्चन है, प्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन का मकबरा स्थित है। ऑप्शन है आगरा, जयपुर, झांसी, ग्वालियर। तो इसका उत्तर होगा दोस्तों ग्वालियर में, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता था? ऑप्शन है अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। तो जिंदा पीर के नाम से जाना जाता दोस्तों औरंगजेब को, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अकबर द्वारा बनाई गई कौन सी इमारत का नक्शा बौद्ध विहार की तरह है? ऑप्शन है दीवान खास, पंचमहल, जोधाबाई का महल या बुलंद दरवाजा। तो इसका उत्तर होगा दोस्तों पंचमहल, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मुमताज महल का असली नाम था। ऑप्शन है अर्जुमंद बानो बेगम, रोशन आरा, लाडली बेगम। मुमताज महल का असली नाम क्या था? तो मुमताज महल का असली नाम हुआ था दोस्तों अर्जुमंद बानो बेगम, अर्जुमंद बानो बेगम।